36 के मुखी मंतरी डॉक्टर रमन सिंग अटल विकास यात्रा 2018 के दौरान 18 सितंबर को कोरिया जुला में रहे और उन्होंने कोरिया जुले को अन्चानवे करोड 27 लाग के करीब योजनाओं की सौगादी और करीब 88 करोड के कार्यों का शुलान्यास भी किया अटल विकास यात्रा में कोरिया पहुझे मुखी मंतरी डॉक्टर रमन सिंग ने पत्रकारों से चर्चा करते हुए उन्होंने विकास यात्रा और विकास कार्यों की जानकारी दी एक दिन पहले बिलासपूर में मंतरी अमरा गरवाल की घर पर कचड़ा फेके जाने और कॉंग्रेस भवन में हुए लाटी चार्च की घटना की मुखी मंतरी ने निंदा की और घटना की मजिस्ट्रील जांच के आदेश दिये सियम ने कहा कि जांच में जो भी सामने आएगा उसके बाद कारवाही की जाएगी पत्रकारों द्वारा आयोध्या में राम मंदिर बनने को लेकर हो रही देरी पर सवाल किये जाने पर उन्हों ने कहा कि मामला अभी सुप्रीम कोट में चल रहा है फैसला आते ही जन्भावना के अनरूप इस पर काम जल्द ही शुरू हो जाएगा सोशल मीडिया में मंत्री भहिया लाल राजवारी की टिकेट हाई कमान द्वारा फाइनल किये जाने के सवाल पर मुख्यमंत्री ने कहा कि अभी प्रक्रिया शुरू नहीं होई है टिकेट पर चोयन समीती के निर्ने के बाद दिल्ली में नाम तै होता है कर्मिचारियों की चल रही हर्ताल पर सीम ने कहा कि वेतन और विसंगतियों को बैच कर दूर किया जाएगा इसके लिए एक दो कर्मिचारी संग से बाद चल रही है पत्रकार वारता में मुख्यमंत्री के साथ मंत्री भहियालाल राजवाडे संसदिय सचव चमपा देवी पावले और विधाक शाम बिहारी जैसवाल भी उपस्तित रहे इसको बैटकर दूर के जाता है चीफ सेकेटरी और हमारे अधिकारी बैटकर उसके नेराकन भी करते हैं काफी हो गये हैं एक दो और संग है उनसे भी चर्चा हो रही है अधिकारियों के साथ बैटाता है यहां प्रोडक्शन भी बढ़ा है पारन भी बढ़ा है और नए शिक्र में माइस्पोलने की प्रक्रिया भी जादी यह यह तो एक सरकार और आपकारी नीती का तरीका है हमने मांग के नुशार पहले पांसो आवादी फिर हजार आवादी फिर देड़ हजार आवादी फिर दो हजार आवादी तक धीरे देरे इस प्रक्रिया को हम बड़े गाहों तक ले जा रहे हैं जिसमें वहां पे शराब कुपलब्द ना हो और दूसरा जो आतंक और फै था एक जवाने में खोचिया राज का जाता था गुंडागर्दी था उस खुंडागर्दी को समप्त करने के एक फ्रक्रिया अपना ही है जिसमें सिमीज छेत्रों में फिकरी हो और सरकार के मात्यम से हो कुंडों के मात्यम से ना हो तो एक सान्ती का वातरन का नर्मान चत्फिगण में हुआ है अगे धीरे धीरे हम कहां तक जा सकते हैं ये इस वामला विशारा दिने उसको नेराकड़ के सम्मद में